दोस्तों जापान में चल रहे ओलम्पिक्स में हाई जंप इवेंट में दो खिलाडी कतर के मुताज एशा बर्शिम और इटली के जियान मेरिको टेंबरी ने दोस्ती की मिसाल पेस की दरहसल दोनों खिलाडियों ने फाइनल में सेम हाई जंप लगाया जोकि 2.37 मीटर था तोनों के बीच गेम टाई हो जाने की वज़े से दोनों प्लेयर को एक-एक कर फिर से जंप लगानी थी लेकिन चोट लगने की वज़े से टेंबरी का जंप लगाना संभव नहीं था इसलिए टेंबरी का हरना भी लगबगता है था ऐसे समय में मुताज एशा बर्शिम ने अपने गोल्ड मेडल को टेंबरी के साथ साज़ा करने की इच्छा जताई और दोनों को सहियुक्त रूप से कंबाइंड विनर एनाउंस किया गया मतलब कि दोनों को गोल्ड मेडल दिया गया टेंबरी और मुताज एक दूसरे को 13 साल से जानते हैं इन दोनों की बीच 13 साल पुरानी दोस्ती है और इस ओलम्पिक्स में दोनों ने दोस्ती की एक बहुत अच्छी मिसाल पेस की